हेलो फ्रेंड्स दिस इस हर्विंदर सिंह और वेलकम तो दा यूटिब चैनल लॉन विद हर्विंदर सर अधे इस वीडियो विच आसी करांगे P.S.E.B. क्लास 10 इंगलिश दा चैप्टर दा हैपई प्रेंट्स इस चैप्टर दे short question answer, long question answer, objective questions अते translation दोस्तों इस गल्दा त्यान रखो कि इस वीडियो वीच आसी इस चैप्टर दे question answers किते हन पर जे आप सारे ने साड़े नाल इस चैप्टर दे explanation करनी है इस चैप्टर नों समझण आता सी उससी अलगत वीडियो बनाई है जिससा लिंक थल्ये डिस्क्रिप्चन बॉक्स वीच दिता गया है ते चैप्टर दी पूरी तरह त्यारे लई आप सारे विद्यार थी उस वीडियो नों भी जरूर देखो तो ज़े अज़े तक आप सारे ने यूटिप चैनल लर्न विद हरविंदर सर नों सब्सक्राइब नी किता तो चैनल नों सब्सक्राइब जरूर करो ताकि नम्याँ वीडियो साब सारे नों समय से प्राप्त हो सकना आओ शुरू कर देया सब्सक्राइब सारे नों सब्सक्राइब करांगे शौट कुशन अंसवर जिसम्ट सब्सक्राइब यह डिट देट देट अच्चू आप प्रिंस स्टेचू अपर एक उच्चे थम विच खडा थी वेर वाज देट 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 अपर ब्रिंस स्टेचू नों बुत नों की में सजाया गया सी देट अच्चू विच दो सफायर दो नीलम सं अते तलवार दी मुठी विच लाल हीरा सी अगला कुश्चन है वाज देट देट प्रिंस पूट दा मतलब उन्दा रेस्ट करना वे अबबील पंची उद्दा रेस्ट क्यों कर रहा सी देट पूट पूट प्विच विच पूट पूट बट्वील पंची उद्दा रेस्ट करना गया वेर वर देट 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 पूट पंची उद्दा कित्ध ओ आरें सांग The drops were coming from the eyes of the statue of the happy prince. The happy prince दे statue दिया अखा दो, देर पाद्रोप सीगे हुआ रहे सन. Why was the happy prince crying? Happy prince रो क्यो रहा सी? The happy prince was crying because he could see the sorrows and mysteries of the people of the city. क्योंकि वो शहर दे लुख का अंदे दुख का दे तक्लीफा नो देख रहा सी का ऐस करके वो रो रहा सी. Describe the seamstress in the words of the prince. Happy prince दे accordingly seamstress जड़ी दर्जन सी हो किस तरह सी? The seamstress was a poor woman. Her face was thin and worn. Her hands were pricked by needle. ते दर्जन बहुत गरीब सी. ते जड़ा उस दा फेस हो बहुत पतला सी. ते ठक्या होया सी. ते जड़ा उस दे हाथ सन वो भी सुई नी नाल चिद्दे के सन. Why was the seamstress little boy crying? We seamstress the munda क्यों रो रहा सी. He was suffering from fever and wanted to eat oranges. But his mother could not afford to buy oranges. So he was crying. ते दर्जन दे मुंडे नो बहुत बुखार सी. ते उसने संत्रा खाना संत्रे खाने सी. ते उस दी माय वो संत्रे खरीज नी सी सक्दी कोकि उसकोल पैसे नी सन. तेयस करके जड़ा उस दा मुंडाय हो रो रहा सी. How did both the happy prince and the swallow help the seamstress? The happy prince अदे अबबील पंची ने किस तरह दर्जन दी मदद किती? They helped the seamstress by giving the ruby from the sword head of the statue to her. ते किस तरह मदद किती? उनना ने statue दी, जड़े happy princess statue सीगा, उस दी तलवार दी मुठी विच्चों जड़ा रूबी ये लाल हीरा करदे के उस seamstress नू दे दे देता. Why did the swallow feel warm? जड़ा बबबील पंची ये warm feel क्यों कर रहा सी? The swallow had done a good deed by helping the seamstress. It made him feel warm. ते उस अबबील पंची ने वदिया कम किता सीगा, वे seamstress नी दरजण दी मदद करके, ते ऐस करके उवाम feel कर रहा सी. What troubled the young man in the garret? Top floor दे छोटे जे कमरे वेच, garret वेचे उस young man नू की जीज़त तकलीफ देरी सी, trouble कर रही सी. The young man in the garret was a playwright, he was feeling cold and hungry. The young man was helped with the sapphire, उस नू सिफायर नीलम देखे उस दी मदद हुई. Why was the match girl crying? The match girl was crying because her matches fell into the gutter and were spoiled. The fellow said to the prince, I will stay with you always, why? The fellow said so because the happy prince was now blind. क्योंकि उस दी अख्खा, happy prince दी स्टार्चो दी अख्खा दी साफायर जा चुक्के सन, तो blind हो गया सिखा ते ऐस करके से लो ने अब बाबील पंची ने आजए है के हाँ. अगला कुश्चन है, How did the poor fellow manage to live in so much cold? ते एनने ठंड विच वियो किस तरह रहा? जड़ा बाबील पंची है. The poor fellow manage to live in so much cold by flapping his wings. ते अपने खंबा नो फट फड़ा के जड़ा बाबील पंची हो एनने cold विच भी उसने ओ रहा उसने इस तरह सर्वाइब किता. Why was the statue of the happy prince pulled down? ते happy prince ते statue नो बुत नो क्यों उता रहा गया? The statue of happy prince had lost its ruby, sapphires and gold. It was not beautiful anymore, so it was pulled down. What were the two most precious things in the city? The lead heart of the happy prince and the dead swallow were the two most precious things in the city. The happy prince is the lead of the heart and the dead swallow is the precious thing in the city. ते दोस्तों एते सिने के short question answers नो ना सी करांगे long question answers. सब तो पहला है, why was the prince called the happy prince? उस prince नो happy prince क्यों क्या जंदा सी? ते इस दा अंस्वार है, when the happy prince was alive, he lived happily in a palace. नो sorrow was allowed to enter there, he did not know what tears were, he was always happy and was called the happy prince. ते जदो happy prince जिंदा सी ते वो खुशी खुशी अपने महल वेच रंदा सी ते उस महल वेच कोई दुख तक लीफ है वो नहीं सी. ते उसनो एवी नहीं पता सी का भी हंजू की हुंदेने और मेशा खुश रंदा सी ते उसनो happy prince से क्या जानता सी? I cannot choose but weep. Why did the happy prince say so? ते happy prince ने जाया क्यों क्या कि मैं रोण तो लावा कुछ नहीं कर सक्दा? ते जानसर है, the happy prince was a beautiful statue. It stood on a towel column. When the prince was alive, he was always happy, but now he could see the sorrows and miseries of the people, but could not help them. Therefore, he could not choose but weep. ते happy prince से एक beautiful statue से गा, वोई कुछ रे थमते खड़ा से गा, जदो happy prince जियूंदा सी गा, वो हमेशा खुश रंदा सी गा, पट होणो लोगा दे दुख दे तकलीफा नो देख सक्दा सी, पर उनना दी help नी सी कर सक्दा. ते एस करके उसने आए गया कि मैं रोनतों से वाँ कुछ नहीं कर सक्दा. अगला कुश्चन है, comment अंदा रिमार्क, ते living always think that gold can make them happy. ते जियूंदे लोग ऐस सुचदे हैं कि gold ही सोनना ही होनना नो खुश कर सक्दा, एस ते comment करो. ते एस अंसरा, gold here means money. Money indeed has a power to make people live a happy life. In today's world, basic needs like food, clothes and shelter cannot be fulfilled without money. But money is not everything in life. Real happiness is sympathy and contentment which are required for internal happiness in life. ते अथे statement फिच गोड दा मतलब पैसे है, ते पैसे कुल बाकी पावर हुंदिया भी बंदा हो खुशाल जिंदगी जी सके. क्योंकि आजकर जी जी बेसिक needs ने, जी में की food, clothes जाते shelter, उस जी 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 नीड हो पैसे तो बिना पूरी नहीं हो सक्दी. But पैसे ही सब कुछ नहीं हुंदा. ते रियल खुशी कित्थों मिल दिया, रियल खुशी हुं दिया, sympathy and contentment which are required for internal happiness in life. ते हम दर्दी है, ते संतोक तो ही साननों जड़ी खुशी है, वो मिल दिया. अगला क्विशन है, वाइड़ दा मेर डिसलाइक दे स्टैचू सो मच? और मेर नोट्स जीड़ा, है वदिया क्यों नहीं सी लगदा, उसनों और डिसलाइक क्यों करदा सी? अगला क्विशन है, राइटा शॉर्ड नॉट नॉट अफेर डिसलाइक क्यों क्यों राइटा शॉर्ड नॉट नॉट न ने गवोल्ड सोन ना वी जा चुक यह सेगा, ते विवू दे बीटिफल भी नी सिगा, ते मेर ने क्या कि रिड़ाइक दे उसनों युसनों किता. अगला क्वेशन हो राइटा शॉट्नोट नूट नाट न साफरें रूपर और हुपर प्रॉब जी से एंट। ते गरीब लोग बहुत ही दुख पर्यास जीनने बतीद कर रहे सान। दरजन्ट देडा पुत्तर उसनों फीवर सी गाते उसनों संत्रय काने सान। पर उससी माय हो संत्रय खरीद नी सी सगधी प्यासी आंदी कमी खारन। ते नाटक का रहा जड़ा यंग प्लेराइट है उस तो भी कापी ठंड लगरी सी ते ओ पुखावी सी ते माच्चे से वेच्ट वाले कुड़ी भी बहुत दुखे सी को कि उस दी नेडी माच्चे सा है ओ निकाटर वेच डिक पई या सा वट इस अमेसेज कन्वेड बाद अथर वेस कहाने विट साननों लेखक ने की संथे या संदेश दिता है न मैसेज कन्वेड बाद राथ इस एड सर्वेश पीपल इस दे सर्वेश अफ गौद एड प्रवाद गौद प्रूर एंड पूर दूब्स अवार्पिनेश गंवेड लोकां दी सर्वेश पगवान दी रब दी सर्वेश है ते जड़ी सची खुशी है वो लोकां दे जरूरत बन लोकां दी मदद करके अंदी है गरीब लोकां दे जरूरत बन लोकां दी मदद करके सची खुशी अंदी है ते हैपी प्रिंस ने गरीब लोकां कारण अपना हां दित्ती तो दोस्तो है तो सिगे लॉंग कोशेंग अंसर होना सी करांगे अब्जक्टिफ कोशेंग्स जिस विट सब तो पहलना है तो द्रॉप्स वर कमिंग फ्रॉम दा आईज अफ़ प्रिंस अगला है तो सन ऑफ सीमस्टेस वस क्राइंग विकॉस ही वॉंटे तो गो कि उसनो रूबी दिद्धा गा सी होओ धो ओड़्ड तो पूल दॉफ धब्नेट विक इस ने हुकम दिद्धा भी इस विट्त मु पूल दॉफ टो पूल डॉन कित जई ते जाए तेस ज़त्तर मे रन तो या फोल्स थे फोल्स है वुक्रिट वस डेकुरेट विज़ए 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 लेके आन वास थे इस द अब तर है अचल तो बात था मैं इन गेरट वस राइट थे प्लेए ते एंड विज़ए इंपोर्टेंट सेंटेंसे फोर ट्रांसलेशन जिस विज़ए सब तो पहला है वाई आर यू विपिंग देन ते पंजाबी विज़ए असे लिख सक दियां फिर तुसी रोग क्यों रहे हो दे पूल डाउन दा सेचो अफ दे हपी प्रिंस उन्ना ने हपी प्रिंस से बुतनू हेठा देख दितता आएम वेटेड फोर इन एजप्ट मेरा मिसर विच इंतजार हो रहा है इट इस वेरी कोल्ड हेर एथे बहुत थंड है I have a golden bedroom मेरे कोलिक सुनहरी सोन वाला कमरा है There is not a single cloud in the sky असमान विच एक भी बद्दल नी है Then another drop fell फिर एक होर बूंद डिगी My courtiers called me the happy prince मेरे दरबारी मिन्नू happy prince आख देशन I have come to bid you goodbye मैं तौनू अलविदा कहना यहा How hungry we are असे किन्ने पुखे हा Difference ऐसे कि complete exercise long question answer, short question answer, objective question से translation from the chapter The happy prince मिन्नों पुरी उमीद है कि आप सारे ने सदे नाल exercise चंगी तरह कर लही हो नी ते आजडे questions ने examination point of view तो भी बहुत important हन मिलांगे आप सारे नों अगले वीडियो दे विच अगले पार्ट ते नाल उधों तक अपने द्यापक सिर्दार हर्विंदर सिंग नों दियो इजाजत स्रीयकाल झाल